Hello Aquarius, welcome to Guruma Hindi Tarot. और ये रीडिंग है इस बारे में कि अब इस पर्सन का आगे क्या कदम होने वाला है। लाइक like, अगर आप एक ऐसी सिचुएशन में है जहाँ पे आप सोच रहे हैं कि पता नहीं ये रिलेशनशिप कहाँ जा रहा है, नेक्स्ट ये क्या करने वाले हैं, या फिर आप सिंपली एक्साइटेड है ये जानने के लिए कि आपके रिलेशनशिप में अब आगे होने क्या वाला है, तो ये रीडिंग डेफिनेटली आपको कुछ मैसेजेस दे सकती है। ये रीडिंग आप किसी के लिए भी देख सकते हैं, अपने एक्स के लिए या किसी ऐसे पर्सन के लिए जिसके साथ आप रिलेशनशिप में हैं, या फिर कोई ऐसा पर्सन जिसका आप पे क्रश है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किसको दिमाग में रख के ये रीडिंग देखना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। Messages, sorry, messages for Aquarius. Page of Pentacles, the Witch, King of Chalices, Two of Adams, and Three of Chalices. Okay. So हमारे पास है the Witch. The Witch के साथ उस पर्सन को लगता है कि आप थोड़े शर्मीले हो सकते हैं जब बात आती है अपनी फीलिंग्स को जाहिर करने की, या फिर आप खुद को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आप अलाउ नहीं करना चाहते किसी को भी अपने बहुत क्लोज। इस किंग ऑफ चैलिसेस को लगता है कि आपका भरोसा वो अभी भी पूरी तरीके से जीत नहीं पाए हैं। ये पर्सन आपके क्लोज आना चाहता है, आपको और ज़्यादा जानना चाहता है एंड uh, इनके दिमाग में बहुत सारे आइडियाज़ हैं, ओके, फ्यूचर को लेके। सो, ये पर्सन ये सोच रहा है कि कैसे वो अपनी मन की बात आपसे कहे और किस तरीके से कहे कि आपको um, बुरा ना लगे या आपको ऐसा ना लगे कि वो कुछ ज़्यादा ही डेस्परेट हो रहे हैं या कुछ ज़्यादा ही जल्दबाजी में है इस रिलेशनशिप को लेके। सो किंग ऑफ चैलिसेस के होने का मतलब है कि ये कोई ऐसा पर्सन हो, तक, हो सकता है जो कि बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, ओके? ये हमेशा ही बहुत सोच समझ के आगे बढ़ते आए हैं। इनके लिए इनके आसपास के लोग बहुत मैटर करते हैं, उनका अप्रूवल, उनकी खुशियाँ बहुत मैटर करती है। कुछ केसेस में यह भी हो सकता है कि ये पर्सन ऑलरेडी किसी से कमिटेड हो या मैरिड हो। सो, ये जो कोई भी है ये यही सोच रहा है कि वो कितनी दूरी तक जा सकते हैं, किस तरीके से आपका ट्रस्ट जीत सकते हैं, कैसे आपके क्लोज आ सकते हैं। और ये बात इस पर्सन को आम, बहुत ज़्यादा सोचने पे मजबूर कर रही है। ऐसा लग रहा है ये कॉशियस हो जाते हैं। जब भी आपके क्लोज आने की बात होती है ये पर्सन कॉशियस हो जाता है। वो सोचने लगते हैं कि कहीं वो कुछ ऐसा ना कह दे जिससे आप दोनों के बीच जो भी है वो भी ख़त्म हो जाए। सो थ्री ऑफ चैलिसेस होने का मतलब है कि ये पर्सन शायद दूसरों से भी एडवाइसेस ले रहा है कि वो क्या कर सकते हैं इस सिचुएशन में। ऑल्सो टू ऑफ एथम्स के साथ सोच रहे हैं कि आपसे कहें कि ना कहें कि उनके मन में क्या है। ओके, ये पर्सन जैसे लगता है अपनी फीलिंग्स आपसे छुपा रहा था अभी तक, बट अब जाहिर करना चाहता है। ऑल्सो ये पर्सन शायद ये सोच रहा है कि पता नहीं वो आपके लिए कितने एक्सेप्टेबल हैं। ऑल्सो पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है तो इस पर्सन के लिए आप किसी मैजिक की तरह हैं। अगर आप इस कार्ड को देखें तो ये जो डॉग है वो इस बच्चे को ऐसे देख रहा है जैसे कि ये कोई मैजिक हो, कोई ऐसी चीज़ हो जिससे प्यारा दुनिया में कुछ और नहीं। तो कुछ ऐसे ही है, ये पर्सन आपको देखता है तो उन्हें लगता है कि आपसे प्यारा दुनिया में कोई और नहीं है या कोई और चीज़ हो नहीं सकती। But at the same time अपनी मन की फीलिंग्स को ये छुपा के बैठे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अभी भी आप उन्हें उतना पसंद नहीं करते या ट्रस्ट नहीं करते। उन्हें अभी भी लग रहा है कि उन्हें थोड़ा और मेहनत करने की ज़रूरत है आपका ट्रस्ट जीतने के लिए। ओके, सो आई थिंक आप जिस भी स्टेज पे हैं उससे आगे बढ़ने के बारे में ये पर्सन सोच रहा है, रोमांस के बारे में। मे बी अभी तक शायद आप सिर्फ, um, बातें ही कर रहे थे, किसी तरीके का ऑब्स्टेकल था या किसी तरीके की प्रॉब्लम थी। कुछ लोगों के लिए ये एक लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है। मे बी आप ऑनलाइन मिले थे या फिर किसी वजह से आप दो डिफरेंट लोकेशन पे हैं, तो ये पर्सन ये महसूस कर रहा है जैसे कि वो आपके साथ ज़्यादा वक्त बिता नहीं पाते हैं और अभी भी आप दोनों के बीच दूरी है। आई थिंक ये पर्सन अपने ड्रीम्स के बारे में डिस्कस करना चाहता है, आपको अपनी फीलिंग्स बताना चाहता है। सो इनका नेक्स्ट स्टेप यही होने वाला है कि आप दोनों जहाँ भी है वहाँ से ये पर्सन आगे बढ़ना चाहेगा इस रोमांटिक जर्नी पे। ओके, हो सकता है ये आपको कहीं मिलने बुलाए, डिनर पे ले जाना चाहे, लंच पे ले जाना चाहे, कहीं घूमने ले जाना चाहे, मे बी कहीं मूवी दिखाने ले जाना चाहे, कुछ भी हो सकता है। लाइक हो सकता है अभी आप इस स्टेज पे ना पहुँचे हो जहाँ फ्रिक्वेंटली एक दूसरे से मिल रहे हो, क्योंकि ये पर्सन आपसे ज़्यादा मिलना चाहता है, आपको ज़्यादा जानना चाहता है। ऑल्सो अगर आप ऑलरेडी ये सब कर रहे हैं तो मे बी ये पर्सन, um, चाहता है आपसे शादी के बारे में पूछना, बट वो ये डायरेक्टली नहीं करने वाले हैं। हो सकता है ये आपको अपने फ्रेंड सर्कल या फैमिली मेम्बर्स से इंट्रोड्यूस करवाएँ, धीरे धीरे आपसे क्लोजनेस बढ़ाए, आपको कंफर्टेबल करने की कोशिश करें। एंड, uh, ये पर्सन चाहता है हर मोमेंट को एंजॉय करना, हर फेज़ को एंजॉय करना और, uh, यही इस वक्त इनका फोकस है। ओके, ऑल्सो पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो ये पर्सन आपके अलावा किसी और चीज़ के बारे में अभी सोच भी नहीं सकता। आप इनके लिए इतने इम्पोर्टेंट है जितना कि कोई और कभी नहीं हो सकता। ओके, हालांकि ये एक जनरल रीडिंग है तो ये सबसे रेजोनेट नहीं होगी, एनर्जी रिवर्स हो सकती है अगर आप क्रॉस वॉचर हैं। इसके अलावा अगर आप पिछले वीक की रीडिंग देखना चाहें तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा हमेशा की तरह। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। Messages for Aquarius, the Hunt God, the Standing Stone, the Battle Wagon, the Earth Mother, and the Oak King. Okay, so हमारे पास है the Standing Stone. Standing Stone के होने का मतलब है कि, um, जैसे लगता है ये पर्सन कुछ बैलेंस करना चाहता है। ओके, इस पॉइंट पे उन्हें ये ज़रूरी लग रहा है कि वो आपके लव को रेसिप्रोकेट करें और चाहते हैं कि उनका भी लव रेसिप्रोकेट हो। ये पर्सन ये चेक करना चाहता है कि क्या आप दोनों के रिलेशनशिप में बैलेंस आ गया है, यानी कि ये पर्सन कुछ बातें आपसे पूछेगा या कहेगा और फिर आपका रिएक्शन देखेगा, आपके जवाब देखेगा और ये जानने की कोशिश करेगा कि क्या जिस पेज पे वो है उस पेज पे आप ही हैं। ऑल्सो द हॉर्न्ड गॉड के साथ ये पर्सन अपनी सोल से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है और इनकी सोल इन्हें गाइड कर रही है आपकी तरफ। सो, ये पर्सन बहुत क्लियर इंटेंशंस के साथ अब आगे बढ़ेगा। द बैटल वैगन के साथ अभी तक ये शायद थोड़े कंफ्यूज थे कि उन्हें क्या करना चाहिए या क्या नहीं, बट अब वो, um, इस बारे में नहीं सोच रहे। ओके, अब वो बहुत ज़्यादा क्लियर है द ओक किंग के साथ। वो अपने विजडम को यूज़ कर रहे हैं। उनका विजडम उनसे कह रहा है कि जो कुछ भी हो रहा है वो किसी वजह से ही हो रहा है और, अ, उन्हें अपने फ्यूचर के पर्सपेक्टिव को देखना चाहिए। द अर्थ मदर का कार्ड है, सो ये क्लियरली एक नई बिगनिंग के बारे में सोच रहे हैं, चाहते हैं कि आप दोनों क्लोज आएं और सब कुछ, अ, बेहतर हो। सो ये कोई ना कोई ऐसी बात कहेंगे या कोई ना कोई ऐसा स्टेप लेंगे जिससे कि आपको ये समझ में आ जाएगा कि अब ये कमिटमेंट चाहते हैं करना और, अ, चीज़ें यहाँ से सीरियस हो रही हैं। पुरानी बातें, पुराने डाउट्स ये पर्सन अपने दिमाग से निकालना चाहता है, क्योंकि वैसे भी वो सोच सोच के थक चुके हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। इससे अच्छा तो जो वो सोच रहे हैं वो, वो करके देख लें, यही उनके दिमाग में आ रहा है। सो ये पर्सन आपसे अपनी फीलिंग्स जाहिर करेगा। ओके, चलिए देखते हैं आपके लिए और एक कूल मैसेज क्या है।
Freya, phases and cycles. There is a beginning within every ending. Illusions are revealed and released. तो ये कार्ड आपसे कह रहा है कि हर एंडिंग के बाद एक नई शुरुआत होती है। सो पॉसिबली पुराने इश्यूज़ को ये पर्सन सॉल्व करना चाहता है, पुराने डाउट्स को रिमूव करना चाहता है। और वैसे भी ये आपके रिलेशनशिप के एक फ़ेज़ के एंड के बारे में है, ओके, जहाँ पे आप दोनों एक दूसरे को जानने की कोशिश कर रहे थे, एक दूसरे के क्लोज आ गए थे, बट अब वो फेज़ ओवर हो रहा है और ये पर्सन चाहता है कि ये और आगे बढ़े, आप दोनों का कनेक्शन और डीप हो। सो प्रोबेबली ये कमिटेड फेज़ की शुरुआत के बारे में है, okay, specially the earth mother के साथ ये मैसेज बहुत ही क्लियर है कि ये कुछ, अ, नया स्टार्ट करना चाहते हैं, कुछ पुराना ख़त्म करके। तो यह है रीडिंग इस, अ, वीक की, सॉरी इस बारे में कि UNKA AGLA KADAM KYA HOGA। आई होप आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching, till next video, bye.